तो लास्ट सेशन में हम लोग स्टैटिक ब्लॉक के बारे में डिस्कशन कर रहे थे। तो स्टैटिक ब्लॉक एक ऐसा ब्लॉक होता है जो प्रोग्राम में क्लास लोडिंग टाइम पे चलता है। ठीक है, जैसे ही प्रोग्राम हमारा एग्जीक्यूट होता है तो एग्जीक्यूट करने से पहले क्लास मेमोरी में लोड होता है, then execute होता है, और लोडिंग टाइम पे स्टैटिक ब्लॉक चलता है मेन से पहले। ठीक है, अब इस स्टैटिक ब्लॉक में वो सारा काम आप कर सकते हो जो मेन के अंदर करते हो, लेकिन इसके अंदर एक काम नहीं हो पाएगा, वो होता है हमारा कमांड लाइन से रन टाइम पे आर्गूमेंट। क्योंकि command line run time argument जो आप भेजते हो वो मेन में ही रिसीव हो सकता है, स्टैटिक ब्लॉक के अंदर नहीं रिसीव हो सकता है। ठीक है, तो इसका क्या मतलब हुआ मैं आपको बताता हूँ। जैसे ये हमारा प्रोग्राम था विदाउट मेन का, ठीक है, यहाँ पे हमने मेन बनाया था और ये स्टैटिक ब्लॉक भी बनाया था। ठीक है, अच्छा पहले तो मैं आपको ये बता रहा था कि अगर आप मेन बना लेते हो और प्रोग्राम को सिस्टम डॉट एग्जिट करा देते हो तो मेन कभी चेक ही नहीं होने जाएगा, मेन को जे वी एम कभी चेक ही नहीं करेगा। और <clears throat> C M D को मैंने चला दिया यहाँ से, एंड then मैं Java C without main dot Java करके प्रोग्राम कंपाइल कर दिया, and then Java without main run कर दिया। <clears throat> तो आप यहाँ पे देख रहे हो कि हमारा स्टैटिक ब्लॉक चला, मेन चला ही नहीं। हम्म क्या सुजीत, क्यों नहीं चला, क्या रीजन है? <clears throat> अरे भाई बोलो, यस नो बोलो, अगर पता है तो बोलो, नहीं पता है तो मत न बोलो, लेकिन कुछ तो बोलो। हाँ तो चुप रहने से नहीं सोल्यूशन मिलता है। आप कोई हम्म बता।
अ, सर आपने यहाँ पर एक्सटेंड किया Java F X dot application dot application, ये पता नहीं क्या ये आपने एक्सटेंड किया है वहाँ पर।
हम्म हम्म ये जावा के अंदर एक बनी बनाई क्लास है, अगर उसको एक्सटेंड करते हो ना तो तभी आप बिना मेन से प्रोग्राम बना सकते हो। अब जैसे मैं मेन हटा दूं, देखो मैं मेन हटा देता हूँ, ठीक है।
एक्सटेंड का मतलब क्या हुआ सर?
अरे यार मैं कह रहा हूँ ना, उसका मतलब आपको जानने की ज़रूरत नहीं है अभी, वो आप ना जानो, बस जान लो कि ये एक तरीका है कि ऐसा करके आप स्टैटिक ब्लॉक का यूज करके प्रोग्राम बना सकते हो। उसके बारे में नहीं जानो, बस ये जानो कि बिना मेन से प्रोग्राम बनता कैसे है। आपको अपने प्रोग्राम में एक्सटेंड कर देना है एप्लीकेशन क्लास को एंड अपनी क्लास को एब्स्ट्रैक्ट बना लेना है, स्टैटिक ब्लॉक ओपन क्लोज कर देना है, then चला लेना है। तो आप बोलेंगे कि सर क्यों नहीं जानना है उसे, क्योंकि आगे उसे बताऊंगा मैं उसका क्या मतलब होता है।
अब जब जावा का पहला प्रोग्राम पहले दिन लिखे तो क्लास बनाए थे, अब क्लास का क्या मतलब है वो तो हमें कुछ दिन बाद पता चला था ना।
हाँ सर।
तो बिल्कुल उसी तरह से
अरे क्लास।
इसी तरह से इसी तरह से अगर हम बात करें स्टैटिक ब्लॉक के अंदर जो सबसे लास्ट वाली लाइन लिखी है, उस लाइन का क्या मतलब होता है, दिख रहा है आपको? System dot exit.
हाँ सर।
ये क्या करता है, ये प्रोग्राम को ये प्रोग्राम को फोर्सफुली टर्मिनेट कर देता है। जहाँ पे भी ये लिख दोगे, जिस जगह लिख दोगे वहीं से प्रोग्राम फोर्सफुली टर्मिनेट बंद हो जाएगा वहीं। तो चूँकि लोडिंग टाइम पे स्टैटिक ब्लॉक चलता है और वहाँ से हमने ये हाई प्रिंट करा, then यहीं से एग्जिट करा दिया, टर्मिनेट करा दिया, तो इसलिए मेन को कॉल नहीं कर पा रहा है, नीचे वाली लाइन को कॉल नहीं कर पा रहा है। अब देखिए, इसलिए मेन को कॉल नहीं कर पा रहा है। अगर मैं ये वाली लाइन को, ये लाइन कमेंट कर देता हूँ, ठीक है, इसको सिंगल लाइन कमेंट के थ्रू कमेंट कर दिया, then compile किया, then run किया। <clears throat> अब देखिए प्रोग्राम चल गया कि नहीं चल गया, प्रोग्राम एग्जीक्यूट हुआ या नहीं हुआ, मेन आ गया ना लिखा हुआ। हाँ जी,
Yes sir.
तो <clears throat> तो मेन क्यों नहीं चला था? क्योंकि प्रोग्राम को हमने लोडिंग टाइम पे ही, लोडिंग टाइम पे जैसे ही हमारा क्लास लोड हुआ उसी टाइम पे हमने इसको टर्मिनेट कर दिया था, <clears throat> class को मेमोरी में लोड होते ही। <clears throat> बताइए, जैसे ही क्लास मेमोरी में लोड हुई, क्लास के मेमोरी में लोड होते ही स्टैटिक ब्लॉक एग्जीक्यूट होता है। और अगर स्टैटिक ब्लॉक का यूज करके प्रोग्राम बनाए तो हमें एप्लीकेशन क्लास को एक्सटेंड कराना पड़ता है और क्लास को एब्स्ट्रैक्ट बनाना होता है, then हम विदाउट मेन बना लेते हैं प्रोग्राम। ये विदाउट विदाउट मेन की बात है, सॉरी। अगर हम <clears throat> अगर हम मेन बनाना चाहते हैं तो थोड़ी ना ज़रूरी है कि आप क्लास को एब्स्ट्रैक्ट बनाएं और यहाँ पे ऐसा करें, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। <clears throat> तो मैं आपसे कह रहा था कि इस स्टैटिक ब्लॉक में आप सारा लॉजिक लिख सकते हो। क्या कर सकते हो? मेथड कॉल कर सकते हो, ऑब्जेक्ट बना सकते हो, डेटा इनिशियलाइज कर सकते हो, जो काम आप मेन के अंदर करते हो। तो कौन सा ऐसा काम है जो मेन में ही हो सकता है, स्टैटिक ब्लॉक में नहीं हो सकता?
तो वो होता है कमांड लाइन पे रन टाइम पे आर्गूमेंट देना। देखो जब प्रोग्राम ऐसे रन होता है ना, तो रन टाइम पे आप ऐसे वैल्यू देते हो। जैसे मैं यहाँ पे वैल्यू दे रहा हूँ ten space twenty space hi space bye. ये जो मैं कमांड लाइन से रन टाइम पे वैल्यू दे रहा हूँ, ये अगर मैं लिख के एंटर मारूँ तो ये प्रोग्राम चल जाएगा। इसको बोलते हैं कमांड लाइन आर्गूमेंट। ठीक है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ कमांड लाइन आर्गूमेंट। अगर अभी आपको जानना है तो आप जान लो थोड़ा सा कि कमांड लाइन आर्गूमेंट क्या होता है। Command line argument, command line argument किसे कहते हैं, कमांड लाइन आर्गूमेंट किसे कहते हैं, साथ ही साथ आप अगर जानना है तो जान सकते हो कि it is the process of it is the it is the process of passing value passing the values from command line from command line at run time. <clears throat> Command line argument is the process of passing the values from command line at run time. <clears throat> मतलब प्रोग्राम जब रन हो रहा है तो रन टाइम पे प्रोग्राम में <clears throat> command line से वैल्यू पास कराना कमांड लाइन आर्गूमेंट कहलाता है। जैसे हमारी क्लास का नाम है ए और मैं रन कर रहा हूँ जावा और क्लास का नाम लिखा ए और एक के एंटर मारा, तो तो इसी के साथ मैं चाहूँ तो यहाँ पे ऐसे वैल्यू भेज सकता हूँ। ठीक है, जो भी मैं चाहूँ वैल्यू ऐसे भेज सकता हूँ। <clears throat> ये जो वैल्यू जाती है ये कहाँ जाके रिसीव होती है, ये सारी वैल्यू जाके, जैसे मैंने यहाँ लिख के, जैसे हमने अपनी क्लास का नाम लिखा विदाउट मेन, ये जावा नाम का टूल है और ये हमने वैल्यू पास करी है ना, नाइनटीन ट्वेंटी हाई बाय, ये सारी वैल्यू जाके कहाँ रिसीव हुई, ये सारी वैल्यू जाके रिसीव हुई इस एरे के अंदर, <clears throat> इस एरे में जाके रिसीव हो गई। और ये एरे मेन में ही बनता है, स्टैटिक ब्लॉक में तो एरे बन ही नहीं सकता। अब ये कमांड लाइन से अगर रन टाइम पे आप वैल्यू भेज रहे हो तो मेन में ही रिसीव हो सकता है और मेन में ही से आप यूज कर पाओगे, स्टैटिक ब्लॉक में नहीं। तो ये डिफरेंस होता है स्टैटिक ब्लॉक और मेन के अंदर। बाकी कन्वेंशनली क्या है ना कि मेन तो बनाना ही चाहिए, एक स्टैंडर्ड है, बना के चलो। बाकी हाँ, अगर नहीं बनाना चाहते हो तो तरीका है एक, बस ये है कि मेन बाद में चलता है, उससे पहले स्टैटिक ब्लॉक चल जाता है। बताओ भाई, क्लियर है? तो आपने कहा सर ये जो वैल्यू कमांड लाइन से रन टाइम पे भेजते हैं इसको कैसे यूज करते हैं, इसका क्या यूज होता है, तो इसको और आगे डिटेल में हम डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि टॉपिक के अंदर से टॉपिक अगर पढ़ने लगोगे तो बहुत सारे टॉपिक आ जाएंगे। अभी हम स्टैटिक ब्लॉक पढ़ रहे हैं तो केवल उसी को पढ़ लें, ठीक है, उसको भी डिस्कस कर लेंगे। <clears throat> हाँ जी, हाँ, नो, यस, नो बोला करो आप लोग।
सर मैं पूछने वाला था ये बात आपने बोल दिया।
सर इसमें ये है कि जो उन्नीस बीस लिखे ना सर,
हाँ ठीक, हाँ हाँ हाँ, तेज बोलो, खाना नहीं खाए हो?
बोल नहीं सर, हाँ सर, जो उन्नीस बीस हाई बाई लिखे हैं ना सर,
हम्म हम्म हाँ हाँ
तो उसके जगह पर दूसरा चीज लिखना होगा कि वही चीज लिखना होगा सर?
ना, ये तो वैल्यूज़ है ना, तो वैल्यूज़ तो कुछ भी हो सकती है ना। वैल्यू में क्या लिखें, सुजीत लिख दो, जो भी वैल्यू कमांड लाइन से भेजोगे वो जा सकता है। कमांड लाइन से देखो ये वैल्यू मैं भेज रहा हूँ, स्पेस दे दे के देना है। अगर मैं एक साथ दे दूंगा कुछ भी, ऐसे मान लो एक साथ दे दिया तो यानी कि एक आर्गूमेंट हो गया। अगर मैं एक लिखा, फिर स्पेस, फिर दूसरा लिखा, फिर स्पेस तीसरा लिखा, फिर स्पेस चौथा लिखा, तो ये वैल्यू अलग अलग वैल्यूज जा रही हैं, ये अलग अलग वैल्यू। कमांड लाइन से रन टाइम पे कोई ज़रूरी फिक्स थोड़ी ना कि यही वैल्यू जाएगी, वैल्यू तो देते रहो अपना, और जितना मर्जी उतना दो।
वो सर सारा स्ट्रिंग वैल्यू जाएगा,
यस, सारा स्ट्रिंग वैल्यू जाएगा, क्योंकि मेन मेथड में एरे स्ट्रिंग टाइप का है।
पैरामीटर पास करेंगे। हम्म एरे के फॉर्म में जाएगा स्ट्रिंग टाइप का।
हम्म हम्म स्ट्रिंग टाइप का एरे है।
वो कहीं पर ज्यादा उसको यूज करते होंगे सर जे वी एम में।
जे वी एम में क्यों यूज करेंगे, हम खुद यूज कर सकते हैं उसको। एक बार मैंने बताया भी है, लेकिन आगे मैं बताऊंगा अभी, अभी इसको रहने दो।
अच्छा।
अब कहानी यह है, अब कहानी यह है कि भाई आपका <clears throat> ये एब्स्ट्रैक्ट मतलब स्टैटिक ब्लॉक का यूज करके प्रोग्राम बन सकता है। तो चलो स्टैटिक ब्लॉक का यूज करके प्रोग्राम बनाते हैं। और स्टैटिक ब्लॉक के बारे में बहुत सारी कहानी है, जैसे इनिट ब्लॉक था, एक से ज़्यादा हो सकता है, तो स्टैटिक ब्लॉक भी एक से ज़्यादा हो सकता है। अगर एक से ज़्यादा स्टैटिक ब्लॉक होगा तो किस सीक्वेंस में चलेगा, F C F S manner, first come first serve manner में चलेगा। ठीक है, तो मैं एक प्रोग्राम बनाता हूँ जिसमें स्टैटिक ब्लॉक भी बनाता हूँ और मेन भी बनाता हूँ। ठीक है, ये वाला प्रोग्राम तो फिलहाल कमेंट कर देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे गया मैं, एक क्लास बनाऊँगा और क्लास का नाम दे दिया मैंने, क्लास का नाम मान लीजिए मैंने टेस्ट दे दिया, और यहाँ से मेन मेथड को टिक कर लिया। ये हमारी टेस्ट नाम की क्लास बन गई। ठीक है, अब ऐसा हो सकता है कि हमने अपने क्लास के अंदर मेन भी बना दिया, स्टैटिक ब्लॉक भी बना दिया, इनिट ब्लॉक भी बना दिया, कंस्ट्रक्टर भी बना दिया। मैं सारा एक साथ बना के आपको दिखा देता हूँ तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। एक साथ बना दूँ, बोलो?
सर पहला पार्सली बनाए सर, उसका रन करके दिखा दीजिए, उसको उसको बाद एक साथ बना दीजिए।
तो लो ये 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 स्टैटिक ब्लॉक हमने बना दिया, ये देखो स्टैटिक ब्लॉक है ये, ठीक है। System dot out dot println हमने लगाया और यहाँ पे लिख दिया हमने मेन, तो ये मेन लिखा जाएगा। इसी को कॉपी किया, यहाँ पेस्ट कर दिया, यहाँ पे लिख दिया हमने स्टैटिक ब्लॉक ब्लॉक वन, तो ये स्टैटिक ब्लॉक हो जाएगा। तो पहले क्या चलेगा, स्टैटिक ब्लॉक, then क्या चलेगा, मेन। ऐसा नहीं कि पहले लिखा है इसलिए पहले चल रहा है, लिखो कहीं पे भी, कहीं लिख दो, ऊपर लिखो नीचे लिखो, कहीं पे लिख दो, पहले स्टैटिक ब्लॉक ही चलेगा then main चलेगा। एक से ज़्यादा स्टैटिक ब्लॉक बना लो, कॉपी कर लो और पेस्ट कर दो।
सर एक बात sir, static block और इनिट ब्लॉक में क्या डिफरेंस है सर?
स्टैटिक static block one, हाँ हाँ क्या,
स्टैटिक ब्लॉक और इनिट ब्लॉक में क्या डिफरेंस है?
हाँ बढ़िया क्वेश्चन है। स्टैटिक ब्लॉक जो था आपका, इसको चलने के लिए ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं है, ये ऑब्जेक्ट इंडिपेंडेंट है, ये क्लास लोडिंग टाइम पे ही चल जाता है। लेकिन इनिट ब्लॉक जो होता है वो ऑब्जेक्ट डिपेंडेंट है, उसको चलाने के लिए ऑब्जेक्ट बनाना पड़ता है, वो हर ऑब्जेक्ट क्रिएशन से पहले चलता है। तो ऐसा कोई काम जो आपको हर ऑब्जेक्ट के क्रिएट होने ही होते ही करना है, हर ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में करना है, वो इनिट के अंदर करो। लेकिन ऐसा कोई काम जो क्लास लोडिंग टाइम पे करना है वो वो स्टैटिक के अंदर करो। स्टैटिक ब्लॉक को चलाने के लिए किसी ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं है। देखो मैंने कहीं ऑब्जेक्ट नहीं बनाया, तीनों स्टैटिक ब्लॉक चल गए, then main चल गया। ये क्लास लोडिंग टाइम पे चल जाता है without without what object creation, it is object independent. ठीक है, ये डिफरेंस होता है। तो जिस तरह से एक नॉन स्टैटिक डेटा को इंटरनली इनिशियलाइज कराया जाता है, जैसे मैं ऐसे एक नॉन स्टैटिक डेटा लिखूं तो मैंने बताया था कि नॉन स्टैटिक डेटा को इनिशियलाइज करने के लिए इनिट ब्लॉक बनाया जाता है। वैसे ही जैसे ये लिखा हमने इंट एक्स, तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ x is equals to ten Java में? नहीं लिख सकता। रीज़न, क्योंकि डिक्लेरेशन इनिशियलाइजेशन ऐसे दो स्टेप में नहीं हो सकता। लेकिन अगर ये कॉट कट करके मैं यहाँ डाल दूँ तो ये पॉसिबल है। ठीक है, ऐसा पॉसिबल है, इस तरह से आप कर सकते हो। ठीक है, इस तरह से अगर हम कर रहे हैं, डिक्लेरेशन यहाँ कर रहे हैं, इनिशियलाइजेशन यहाँ कर रहे हैं इनिट के अंदर, और अगर हमने इस तरह से एक साथ कर दिया तो तभी तो पॉसिबल है। तो इस केस में मैंने आपको बताया था इंटरनली कंपाइलर खुद ही इनिट ब्लॉक बनाता है इनिशियलाइज करने के लिए। बिल्कुल उसी तरह से अगर मैं एक स्टैटिक डेटा बना लेता हूँ और इसको मैं इनिशियलाइज करना चाहता हूँ स्टैटिक ब्लॉक के थ्रू, तो मैं कर सकता हूँ, ऐसे ऐसे कर सकता हूँ, एक्स is equal to जो भी आपका डेटा है इनिशियलाइज करा दिए। तो स्टैटिक डेटा को आप स्टैटिक ब्लॉक के थ्रू इनिशियलाइज करा सकते हो, जैसे इन जैसे नॉन स्टैटिक डेटा को इनिट ब्लॉक से इनिशियलाइज कराते हैं।
ठीक है, ये चीज़ होती है भाई। आपका कोई कोड ऐसा होगा जो अभी पूरा नहीं चला है, आपका कोड अभी मेमोरी के अंदर है, अंडर कंस्ट्रक्शन में है, कोई चीज़ अभी पूरा वो चला भी नहीं है, और आप चाहते हो कि नहीं भाई ये हमारा चल जाए, ये कोड एग्जीक्यूट हो जाए, वो कोड को आप स्टैटिक ब्लॉक के अंदर डाल दो, क्लास लोड होते ही वो एग्जीक्यूट हो जाएगा आपके लिए। बोलो, क्लियर है? आगे बढ़े?
हाँ सर।
ठीक है, बोलो। सोच,
ठीक है सर, आगे बढ़िए।
हाँ आगे बढ़ो। देखो मैं बहुत धीरे से पढ़ा रहा हूँ और बहुत आराम से पढ़ा रहा हूँ, और जितना मर्जी उतने बार पूछो, चार बार पूछो, चालीस बार पूछो, लेकिन फिर मुझे थोड़ा सा दुख इस बात का हो जाता है कि जब आप पूछन मतलब पढ़ने के बाद फिर बोल देते हो कि भैया अब तो कुछ नहीं समझ में आया है ना। तो इसीलिए आप अभी जित ये जब अभी समझ में आ रहा है तो फिर बाद में भी समझ में आना चाहिए। मैं आपसे प्रोग्राम अगर लिखवाऊँ तो आपको लिखने आना चाहिए। अब मैं बना लेता हूँ इनिट ब्लॉक भी, देखो ठीक है, इनिट ब्लॉक। और मैं जानबूझ के इन, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि स्टैटिक ब्लॉक इसलिए बनाया गया कि इसके अंदर स्टैटिक ब्लॉक लिखो, उसके अंदर कोई भी लॉजिक लिख सकते हो भाई, है ना। तो मैंने ये इनिट ब्लॉक बनाया और इसके अंदर मैंने लिख दिया init block one, B L O C के ब्लॉक वन, तो ये पहला इनिट ब्लॉक हो गया। ठीक है, इसको कॉपी किया, या नीचे मैंने कहीं डाल दिया इनिट ब्लॉक, यहाँ मैंने लिख दिया इनिट ब्लॉक टू, ये दूसरा इनिट ब्लॉक हो गया। इसके नीचे मैंने लिख दिया इनिट ब्लॉक थ्री, और मेन के अंदर भी मैंने डाल दिया एक इनिट ब्लॉक। ठीक है, ये यहाँ पे मैंने लिख दिया मैं इनिट के जैसा हूँ, मैं इनिट के जैसा हूँ। ठीक है, ऐसे लिख दिया मैंने। अब इस प्रोग्राम को मैं एग्जीक्यूट कर रहा हूँ, तो आप देख सकते हैं कि जैसे क्लास मेमोरी में लोड हुआ सारे स्टैटिक चल गए, मेन चल गया, और जो मेन के अंदर का जो स्टैटिक इनिट ब्लॉक था वो एज it is print होके आ गया, है ना, क्योंकि वो इनिट ट्रीट ही नहीं होता है। मैंने बताया था कि इनिट ब्लॉक को अगर मेथड के अंदर डाल दोगे तो वो इनिट ब्लॉक ट्रीट होगा ही नहीं, है ना, ये इनिट ब्लॉक का फीचर है। ठीक है, तो क्या इनिट चला? नहीं चला। रीज़न बीइंग क्यों नहीं चला, क्यों नहीं चला सुजीत, क्यों नहीं चला इनिट ब्लॉक?
इनिट ब्लॉक चला तो सर,
तुम हम्म
ये वाला मैं इनिट के जैसा नहीं हूँ उसका बात कर रहे हैं।
अरे भाई मैं क्या बात कर रहा हूँ, मैं यही बात कर रहा हूँ, इनिट ब्लॉक कहाँ पे है प्रोग्राम में, कहाँ लिखा है जरा बताओ, कहाँ लिखा है? यही तो लिखा है ना इनिट ब्लॉक वन, इसी को तो बोलते हैं इनिट ब्लॉक,
हाँ सर।
कि किसी और को बोलते हैं?
नहीं इसी को बोलते हैं।
तो इसी के बारे में ये चला गया कहीं, ये चल के आया, आउटपुट दिया कहीं, आउटपुट में दिख रहा है तुम्हें, आया?
One two three one two three चल तो रहा है ना सर?
बताओ भाई परवेज, चल रहा है?
सर चला ही नहीं सर, क्योंकि आपने ऑब्जेक्ट बनाया ही नहीं, ऑब्जेक्ट के रेस्पेक्ट में चलता है वो।
तो ये स्टैटिक वन टू थ्री ये क्या है?
कौन सा स्टैटिक ब्लॉक वन, ये क्या ऑब्जेक्ट के रेस्पेक्ट में नहीं चलता है, उसीलिए ये तो क्लास लोडिंग टाइम में।
तो ये स्टैटिक ब्लॉक है ना कि इनिट ब्लॉक। अरे साफ साफ लिखा हुआ है कि इस इनिट ब्लॉक के अंदर इनिट इनिट ब्लॉक लिखा हुआ है। देखो ये इनिट ब्लॉक है तो इसके अंदर लिखा है इनिट ब्लॉक, और स्टैटिक ब्लॉक के अंदर स्टैटिक ब्लॉक लिखा हुआ है।
हाँ, स्टैटिक।
हम्म
हाँ।
वो सर मतलब कि स्टैटिक के लिए कोई जरूरी नहीं है ऑब्जेक्ट का होना, और इनिट और इनिट इनिट ब्लॉक के लिए जरूरी है सर ऑब्जेक्ट का चलना।
हाँ, ये ऑब्जेक्ट होगा तभी चलेगा, बिल्कुल। तो तो अब मैं ऑब्जेक्ट बनाता हूँ। ऑब्जेक्ट कहाँ बनाऊँ? आप ऑब्जेक्ट जहाँ मर्जी वहाँ बनाओ, ऑब्जेक्ट स्टैटिक ब्लॉक के अंदर भी बना सकते हो। तो लो मैंने यहाँ पे बना दिया न्यू टेस्ट, ये लो ऑब्जेक्ट बना दिया, ठीक है। फिर मैंने ऑब्जेक्ट बना दिया, फिर मैंने ऑब्जेक्ट बना दिया। मैंने तीन अलग अलग ऑब्जेक्ट बनाया और तीनों के लिए अलग अलग कंस्ट्रक्टर कॉल कर दिया, ठीक है। लेकिन तीन कंस्ट्रक्टर हमारे प्रोग्राम में बने तो नहीं है ना, तो बना भी लेता हूँ। लो ये मैंने डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर बना लिया, ठीक है। और यहाँ पे मैंने लिख दिया भाई system dot out dot println default constructor, इसको कॉपी कर लिया और पेस्ट कर दिया, फिर पेस्ट कर दिया। इसके अंदर हमने सिंगल पैरामीटर ले लिया और इसके अंदर डबल पैरामीटर ले लिया, इंट एक्स इंटू आई। इसको क्या बोलते हैं सुजीत? अगर एक प्रोग्राम में सिंगल पैरामीटर डबल पैरामीटर वाला और सारे इस तरह से कंस्ट्रक्टर बना दिए जाएं तो इसको क्या बोलते हैं? अभी पढ़े हो? हम्म
सर ढेर सारा कंस्ट्रक्टर बनता है तो उसको कंस्ट्रक्टर ओवरलोडिंग बोलते हैं।
हाँ, वेरी गुड। तो ये कंस्ट्रक्टर ओवरलोडिंग का प्रोग्राम हो गया एक तरह से, है ना। तो मैंने कंस्ट्रक्टर को ओवरलोड कर दिया, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, अपनी स्टैटिक ब्लॉक में मान लो मैंने इसको हटा देता हूँ नीचे के, बस एक ऑब्जेक्ट बनाया मैंने। अब हमारे पास इनिट ब्लॉक भी है, स्टैटिक ब्लॉक भी है, कंस्ट्रक्टर भी है, सारा चीज़ है। अब यहाँ पे कौन सा पहले चलेगा?
तो यहाँ पे सबसे पहले चलता है आपका स्टैटिक ब्लॉक, ठीक है। स्टैटिक ब्लॉक चलता है क्योंकि ऑब्जेक्ट बना, सॉरी क्योंकि लोडिंग टाइम पे चलता है। और स्टैटिक ब्लॉक के अंदर क्या बना है, ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट बनते ही क्या चलेगा, इनिट। अब एक ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में सारे इनिट चल जाएंगे, तो यानी कि आउटपुट कुछ इस तरह से आएगा आपका, देख सकते हैं आप। आया init block one two three, फिर चला डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर, then चला स्टैटिक, then चला मेन। तो स्टैटिक चला पहले या इनिट चला पहले, ये बताओ। हैं सुजीत?
पहला
इसमें तो सर इनिट चल रहा है सर।
नहीं सर, पहला स्टार्टिंग चला सर।
स्टैटिक ब्लॉक ही पहले चला, समझे?
अगर आप सर इसमें डाल देंगे सर न्यू टेस्ट को ब्लॉक टू में डाल देंगे सर स्टार्टिंग ब्लॉक, तो पहला स्टार्टिंग चलेगा तो फिर ये चलेगा तो फिर
हम्म अरे सुनो, कंफ्यूज ना करो, रुको पहले समझने दो। देखो पहले स्टैटिक ब्लॉक ही चला है। आपने कहा सर कैसे, ऊपर तो दिख रहा है इनिट ब्लॉक वन लिखा आ रहा है, आप ये कैसे कह सकते हो कि स्टैटिक ब्लॉक पहले चला है? मैं इसलिए कह सकता हूँ क्योंकि इस वाले स्टैटिक ब्लॉक में ये जो लाइन है, पहली वाली लाइन, ये अगर नहीं होती ना तो इनिट नहीं चलता। हटाओ, हटा दिया मैंने, और फिर चलाओ। क्या चला पहले? स्टैटिक ही तो चला, वन टू थ्री और then main उसके बाद। तो चूंकि स्टैटिक ब्लॉक ही पहले एग्जीक्यूट हुआ, एग्जीक्यूट पहले यही हुआ, तभी तो उसकी पहली लाइन ये चली। तो एग्जीक्यूट पहले यही हुआ और एग्जीक्यूट होने के बाद इसकी पहले लाइन ये चल गई, मतलब ऑब्जेक्ट बन गया, और ऑब्जेक्ट बनते कंस्ट्रक्टर चला, और कंस्ट्रक्टर के पहले इनिट चलते हैं, इसलिए सारे इनिट प्रिंट होके आ गए, है ना। तो अगर एग्जीक्यूशन की बात करें तो एग्जीक्यूशन पहले स्टैटिक का होता है, then static के अंदर जो भी चीज़ लिखी होती है उसका होता है। अब एक काम करो, आपको और क्लियर हो जाएगा। अगर आपको ऐसे नहीं समझ में आ रहा है तो ये वाली लाइन मैं काम करता हूँ, यहाँ से कट करता हूँ और इसको उठा के यहाँ नीचे रख देता हूँ, ठीक है।
सेकेंड डालेंगे।
तो आपको अभी दिख जाएगा क्या पहले चला। देखो क्या चला पहले, स्टैटिक ब्लॉक ही चला ना,
Yes sir.
और उसके बाद इनिट चला, then default constructor चला, then static block two and then static block three, then main, इस तरह से चला। अब अगर इसके अंदर मैं क्या करूं, ये पहला ऑब्जेक्ट, ये दूसरा ऑब्जेक्ट, ये तीसरा ऑब्जेक्ट, तीन अलग अलग कंस्ट्रक्टर मैंने बना दिया। तो अब होगा क्या कि पहले ये स्टैटिक ब्लॉक चलेगा, then सारे इनिट चल के ये कंस्ट्रक्टर चलेगा, then सारे इनिट चल के ये कंस्ट्रक्टर चलेगा, then सारे इनिट चल के ये कंस्ट्रक्टर चलेगा। देख सकते हो आप, ये देखो इस तरह से देखो।
देखो देखो स्टैटिक ब्लॉक चला, सारा इनिट ब्लॉक चल गया, then default constructor चला, then again सारा इनिट ब्लॉक चल गया, then twenty one चला, then सारा इनिट ब्लॉक चल गया, then इसके बाद क्यों चला समझ में आ रहा है? इस चीज़ क्यों चला है समझ में आया अब?
Yes sir.
हम्म मे भी हो सकता हो कि भैया आपको प्रोग्राम नहीं समझ में आ रहा, मैं मान के चल रहा हूँ कि फिफ्टी परसेंट आ रहा है, फिफ्टी परसेंट नहीं आ रहा है, ये मान लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि मे भी भाई आपको उतना अभी उतना ज़्यादा नहीं दिमाग में घुस रहा है, उतने ज़्यादा चीज़ें नहीं समझ में आ रही। ये घुसेगा, दिमाग में आएगा, लेकिन पता कैसे आएगा? जब प्रैक्टिस होगी तब, जब प्रोग्राम बनाना स्टार्ट करोगे तब, जब कोड लिखना शुरू करोगे तब, है ना, कोड के साथ अपना एक फ्रेंडली बिहेवियर करोगे, उसके साथ प्यार करोगे तब, नफरत करोगे तब नहीं। कोड से प्यार करना पड़ेगा आपको, हैं। जैसे गर्लफ्रेंड अगर आपके पास है, बिल्कुल जिस तरह से उससे बातचीत चलती होगी उसी तरह से इससे भी बातचीत आपको चलानी पड़ेगी, then आपको समझ में आएगा, ठीक है। बिल्कुल एक लगाव रखना पड़ेगा आप इसके लिए। कोई भी चीज़ टेक्नोलॉजी से अगर आप एक कदम दूर भागो तो ये दो दो कदम दूर भागेगा आपसे। अब अगर मैं यही कोड कॉपी करके इस स्टैटिक ब्लॉक में भी डाल दूं और मैं <clears throat> पहले इसे चला के और यहाँ पे इसकी वैल्यू को चेंज कर दूं एंड then ऐसे चलाऊं, ठीक है, और फिर उसके बाद मैं इसको मेन के अंदर डाल दूं, जहाँ मर्जी वहाँ डाल दो, जितने मर्जी उतने बार इसको आप चला सकते हो, आपकी इच्छा है, ठीक है। यहाँ पे डाल दो तो उतने बार ये एग्जीक्यूट होगा, कोई इसमें समस्या वाली बात नहीं, ठीक है। जितने बार आप चाहोगे उतने बार ये एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। और अगर मैं प्रोग्राम को लोडिंग टाइम पे ही यहीं पे मार दूँ सिस्टम डॉट एग्जिट, ठीक है, तो नीचे वाली लाइन चलेगी ही नहीं, यानी कि मेन मेथड कॉल होगा ही नहीं, ठीक है। तो प्रोग्राम का आउटपुट क्या होगा? अब ये सब कुछ बन गया है तो प्रोग्राम का आउटपुट होगा। तो सबसे पहले आंख मूंद के आपको बस देखना है स्टैटिक कौन सा है पहले, ये, ठीक है, तो इसका सारा कोड चलेगा, then इस स्टैटिक का सारा कोड चलेगा, then इस स्टैटिक का सारा कोड चलते ही प्रोग्राम टर्मिनेट, मेन पे आएगा ही नहीं, कहानी मेन पे जाएगा ही नहीं। अगर कमेंट कर दोगे then main चलेगा, अच्छा, इस स्टैटिक ब्लॉक में पहले क्या चलेगा, ये मैसेज प्रिंट होने के बाद सारा इनिट, then ये कंस्ट्रक्टर, then सारा init then constructor, then init then constructor, again सारे इनिट चलेंगे then constructor, फिर इनिट चलेंगे then constructor, फिर इनिट चलेंगे then constructor, ये कहानी चलेगी। देख सकते हो आप। अब इसको ऐसे आपको मैं कितना पूछूं नहीं समझ में आएगा, जब आप खुद बनाओगे समझोगे तो आपको समझ में आएगा। तो इनिट भी हो सकता है, स्टैटिक भी हो सकता है, सारा चीज़ एक साथ हो सकता है, इनिट स्टैटिक। अब सब कुछ I think समझ में आ गया होगा, प्रोग्राम का फ्लो समझ में आ गया होगा। अब आपने कंस्ट्रक्टर पढ़ लिया, आपने इनिट पढ़ लिया, आपने स्टैटिक ब्लॉक के बारे में पढ़ लिया, आपने static data non static data के बारे में पढ़ लिया, तो आपके लिए एक असाइनमेंट रेडी हो गया। और वो असाइनमेंट मैं आपको मेल कर दूंगा, जिसमें सब कुछ लिखा गया है कि आपको क्या करना है, कैसे करना है। तो अब तक जितना भी आपने पढ़ा ना, इन सबको मिला के एक प्रोग्राम बनाना है, ये समझ लो। वैसे देखा जाए तो इसमें भी तो सारा चीज़ है ही, बट वो अलग किस्म का प्रोग्राम होगा, वो अलग एक रिक्वायरमेंट होगी। इसमें कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी? हम्म
नहीं सर।
अभी पता है static block class loading time पे चलता है, तो क्लास लोडिंग को और मैं डिटेल में समझाने वाला हूँ, है ना। ये थोड़ा सा अलग टॉपिक है, मतलब ये समझ लेना कि क्लास लोडिंग को, क्लास लोडर्स को और इन सारी चीज़ों को एक बार मैं आपको और अच्छे से बताऊंगा, ठीक है। इसका एक अलग से टॉपिक ज़रूर लूँगा मैं, आप मुझे याद ज़रूर दिलाना इस चीज़ के लिए, ठीक है। क्लास लोडिंग को और समझना है, क्योंकि ये वो ऐसा टॉपिक है जिसमें बहुत सारी चीज़ें आप में हमें सीखनी है। क्लास लोडिंग, बोलो भाई, कोई कंफ्यूजन?
No sir.
सारा चीज़ एकदम क्लियर है?
एकदम सर।
ओके।